अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, वो टॉपिक का नाम है excretion in earthworm. बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। देखें, जो earthworm है ना, जिस ग्रुप का मेंबर है उसका नाम है एनालिडा। जहाँ भी earthworm आप देखेंगे उसकी जो बॉडी है earthworm की, वो सेगमेंटेड बॉडी है, सेगमेंट की फॉर्म में होती है। मगर इसके एक सेगमेंट में ना हमने पढ़ना एक्सक्रीशन, तो याद रखिएगा हर सेगमेंट के पास ना पेयर्स ऑफ एक्सक्रीटरी सिस्टम है, दो होते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। और इस एक्सक्रीटरी सिस्टम का नाम क्या है बेटा? Metanephridium है। मतलब कि हर earthworm की जो बॉडी है वो सेगमेंटेड है और हर सेगमेंट के पास दो पेयर की फॉर्म में आपको नजर आते हैं एक्सक्रीटरी सिस्टम। और इसके एक्सक्रीटरी सिस्टम का नाम क्या है? Metanephridium है। Metanephridium कौन सा होता है ये याद रखिएगा, पीछे हमने प्रोटोनेफ्रीडियम पढ़ा था प्लेन एरिया के अंदर, आज हम पढ़े हैं Metanephridium. तो Metanephridium की पहचान क्या है? ये ट्यूबुलर एक्सक्रीटरी सिस्टम है मगर विद इंटरनल ओपनिंग है। अगर अंदर ओपनिंग मौजूद है तो they are called metanephridium, अगर विदाउट इंटरनल ओपनिंग है they are called protonephridium. ये दोनों का डिफरेंस आपको आना चाहिए। प्रोटोनेफ्रीडियम, Metanephridium दोनों ट्यूबुलर एक्सक्रीटरी सिस्टम है, और अगर विद इंटरनल ओपनिंग है तो Metanephridium है, अगर विदाउट इंटरनल ओपनिंग है तो उसका नाम क्या था बेटा? वो प्रोटोनेफ्रीडियम था। जो लास्ट टाइम मेरे बच्चे आप को मैंने टॉपिक पढ़ाया था ये वाला कि ये मेरे बच्चे प्रोटोनेफ्रीडियम, ये प्लेन एरिया और ये था फ्लेम सेल, ये सारा जो टॉपिक पढ़ाया था ये आपको याद होना चाहिए। अब मेरे बच्चे ये देखिए सेगमेंटेड फॉर्म में आपके पास आ गया earthworm. मैंने एक सेगमेंट को बड़ा किया, इस एक सेगमेंट में एक एक्सक्रीटरी सिस्टम को मैंने दिखाया, दो होते हैं एक दिखा रहा हूं। ये है अंदर की ओपनिंग जिसका नाम है nephrostome, nephrostome पूरा नाम है इसका। ये nephrostome अंदर की ओपनिंग है, आगे आता है कलेक्टिंग डक्ट, उसके बाद आता है ब्लैडर, और ये बाहर की जो ओपनिंग है they are called nephridiopore. मैंने प्लेन एरिया में बताया था जो बाहर की ओपनिंग होती है उसको कहा जाता है nephridiopore. ये आपने याद रखना है, प्लेन एरिया के अंदर भी बाहर की ओपनिंग nephridiopore है और earthworm के अंदर भी जो एक्सटर्नल ओपनिंग है they are called nephridiopore है। आप देख सकते हैं ये जो nephrostome है ना अंदर की ओपनिंग, इसके इर्द गिर्द मौजूद है cilia, और ये जो अंदर पानी मौजूद होता है इस कैविटी के अंदर, इस पानी का नाम है सिलोमिक फ्लूइड, जिसके अंदर nitrogenous वेस्ट मौजूद है। तो सिलोमिक फ्लूइड के अंदर, ये पूरे सेगमेंट के अंदर पानी का नाम है सिलोमिक फ्लूइड है, और ये जो पूरा सिस्टम है they are excretory system, और इस एक्सक्रीटरी सिस्टम का नाम क्या है बेटा? Metanephridium, क्योंकि इसके अंदर इंटरनल ओपनिंग मौजूद है जिसका नाम है nephrostome. तो चार सेगमेंट है, एक दो तीन चार। Nephrostome इंटरनल ओपनिंग है, कवर्स बाय cilia है, एंट्रेंस ऑफ सिलोमिक फ्लूइड, यहाँ से अंदर दाखिल होगा सिलोमिक फ्लूइड और आगे जाएगा। जब आगे जाएगा तो आगे क्या आ गया? कलेक्टिंग डक्ट। यहाँ पे रीअब्जॉर्प्शन होगी, यूजफुल मटेरियल जितना काम की चीज़ होगी दोबारा खींच ली जाएगी। आगे जाएगा फिर वो सारा का सारा nitrogenous वेस्ट ब्लैडर के पास, ये टेम्परेरी स्टोर कर लेगा nitrogenous वेस्ट को। आखिरी आएगा nephridiopore, ये एक्सटर्नल ओपनिंग है और रिमूव कर देगा nitrogenous waste material को।
तो इस तरह से एक्सक्रीशन होती है बेटा earthworm के अंदर। ये आसान और सिंपल सा टॉपिक था, आपने एज it is he paper के अंदर लिखना होता है। सारे लेक्चर्स अपलोडेड है सेकंड ईयर के, सारे लेक्चर्स अपलोडेड है फर्स्ट ईयर के। आप जाके प्ले लिस्टों को ओपन करें, जाके सारे के सारे लेक्चर्स ले सकते हैं। अगर आपको नहीं समझ आती तो आप उस टॉपिक का नाम के साथ Ali Academy लिख दें तो आपके सामने वो टॉपिक आ जाता है जो कि आपने सर्च किया हुआ है। ओके बेटा, अल्लाह हाफिज़।